Hello everyone, welcome back to SIDDHI HARYANA. 75 day आपका एमसीक्यू चैलेंज को कंटिन्यू करते हैं। आज आज हम स्टार्ट करेंगे एटी फर्स्ट क्वेश्चन से। किसका एटी फर्स्ट क्वेश्चन? आपका 2023 का जो HCS का एग्जाम हुआ था उसका एटी फर्स्ट क्वेश्चन। आगे हम क्या करेंगे? आगे हम करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्लस आपके जो लास्ट ईयर के पेपर है उनको कंबाइन करके स्टार्ट करेंगे। ठीक है, एक दूसरी बड़ी अनाउंसमेंट करने जा रहा हूं मैं। कल आपका सेशन स्टार्ट हो रहा है क्रैश कोर्स का, हमारा क्रैश कोर्स का सेशन स्टार्ट, स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपको मैंने आपको बताया हुआ है कि पूरा कोर्स का ओरिएंटेशन दिया जाएगा, पूरे कोर्स को आपको एक कंपाइल्ड फॉर्म में आपको दिया जाएगा। तो इस कोर्स को जल्दी जल्दी एनरोल कर लीजिए, क्योंकि कल मैंने आपको जैसे बताया था you needed direction. बाकी आप इतने समझदार हैं कि आप पढ़ भी सकते हैं, आप इतने कैपेबल हैं कि आप एक HCS एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको सब कुछ नॉलेज है। ठीक है, चलो let's come to the first question आज का कि Rowlatt Act came into being during the non cooperate cooperation movement. देखो यहीं पे ये क्वेश्चन गलत हो गया। अब आपको पता होता अगर रोलेट एक्ट के, या आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आपको पता होता, तो मैं वही कहना चाह रहा हूँ, आपको डायरेक्शन क्या दिखानी है हमें कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर कैसे याद करने हैं, कैसे आपके माइंड में इमेज चलनी चाहिए कि रोलेट एक्ट कब हुआ था, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कब चला था। तो ये नॉलेज अगर यहीं पे होती तो आपको पता चल जाता कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो है आपका 1920 से लेकर 22 तक चला था, बट आपका रोलेट एक्ट कब आ गया था, 1919 में ही आ गया था। ठीक है, तो यहीं से ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो गई है कि this was design to take action against the Indian participation in the movement. तो गलत हो गई ना, ये अपने आप पहले ही गलत हो गई आपकी। The Rowlatt bill allowed the जजेस to try political cases without juries and gave to provincial governments in addition to centre the power of inter internment without trial. तो विदाउट ट्रायल के बिना ही रहेगी। इट इज पॉपुलर डिस्कस्ड कि नो अपील, नो दलील, नो वकील। ठीक है, ना अपील, ना वकील, दलील, ना वकील, ना यहाँ पे तारीख पे तारीख चलेगी, ना यहाँ पे कोई ऐसी चीज चलेगी, क्योंकि किसका राज चल रहा है? अंग्रेजों का, ब्रिटिश लोगों का। ठीक है, तो आपका गलत हो गया, ये तो ठीक हो गया, सॉरी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, फोर, वन इज आपकी फॉल्स एंड टू की आपकी सेकंड रहेगी ट्रू। ठीक है, दुगना लगान देना पड़ेगा। ठीक है, the European denounce the Indian civilization and culture. ठीक है, बिल्कुल डिनाउंस किया था कि वी आर द सुपीरियर, हम ही सुपीरियर हैं, क्योंकि अपने आप को क्या समझते थे कि हम गोरे हैं, तुम काले हैं। ठीक है, तो क्या हुआ, हम दिल वाले हैं। They described it as a backward, uncivilized and orthodox. बिल्कुल सही बात है, इतना ह्यूमिलिएट किया था कि तुम क्या हो, तुम कुछ भी नहीं हो, तुम्हें नॉलेज ही नहीं है, तुम्हें आता ही क्या है। बट हमारी संस्कृति को देखिए, हमारे इतने अच्छे टेम्पल्स को देखिए, हमारे सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं मानता हूँ नालंदा यूनिवर्सिटी का, उसके देखिए आप यूट्यूब पे भी।
In the early nineteen century these was been interested in the studies the classical language and literature of India. A number of scholars took to Indology. अपने इंडोलॉजी के बारे में समझने के लिए सबसे बड़ा कौन है आपका इसमें? मैक्स मूलर है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। तो आपका क्या हो जाएगा इसका आंसर? बी हो जाएगा। हाँ दोनों ठीक है, बट इसका एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ये, ठीक है। चलो, Indian National Congress was started by A O Hume, बिल्कुल सही बात है। कब हुई थी इसको तो भाई एसएससी के सीएचएसएल के मेरे ख्याल से आजकल तो नौवीं वाला बालक ही बता देगा। चलो 1885, ठीक है, क्या under the official direction guidance and advice of Lord Dufferin the viceroy, बिल्कुल ठीक है ये। इंडियन नेशनल कांग्रेस क्या प्रोवाइड क्या करेगा कि क्या करेंगे, हाथ जोड़ो, सेफ पीसफुल, पीसफुल रहेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल आउटले और safety valve for rising discontent among the masses, बिल्कुल ठीक है ये स्टेटमेंट, तो आपका स्टेटमेंट ठीक हो गया, ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स क्या है? Formed by the governor general Dalhousie, disregarded the right of an adopted heir to the throne and state automatically lapsed into the British domain if the ruler died without any biological natural heir। बिल्कुल सही बात है। आपका सबसे बड़ा इसका एग्जांपल आप किसको मानते हो? आपको ही पता है, झांसी की रानी को मानते हो आप, अडॉप्टेड सन, अडॉप्टेड सन था उनका। Doctrine of lapse was one part of Dalhousie's program of bringing a unified India un under strict control by doing away with alternative sovereignties held by Indian ruler and the princes. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है आपकी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका ए, ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, क्योंकि वो एक यूनिफाइड चाहता था, अपने अंडर चाहता था सब कुछ, कि ब्रिटिश के अंडर में ही सब कुछ रहे, ठीक है। अगर किसी न किसी तरीके से हमें इन राजाओं को नीचे गिराना है और अपनी सत्ता को ऊपर लेके आना है, ठीक है। चलो, Daswant painter had committed suicide out of madness. ये भाई अब ऐसे क्वेश्चंस को देखो, थोड़ा तो मानोगे ना भी HCS एग्जाम है, ठीक है, समझ गए होगे, ठीक है, कि भाई मैडनेस से मर गया वो पेंटर, ठीक है, हंसना नहीं चाहिए। Daswant Painter had committed suicide out of madness. अब इस पॉइंट का अगर मैं कह दूं मुझे नहीं पता भाई, ठीक है, चलो इसका मैं नेक्स्ट बताता हूं आपको। The manuscript of Daswant work Khandan e Taimuriya, ये इंपॉर्टेंट हो गया आपका कि किसने इसको मनुस्क्रिप्ट को किसने एक तरह से लिखा, खानदान ए तैमूरिया is prescribed in Khuda Bakhsh oriented public library Patna में। तो ये आपकी स्टेटमेंट ठीक है, मोस्ट अप्रोप्रिएट आपका ये ठीक आ रहा है। तो इसमें क्या है सोच के देखो, दोनों करेक्ट हैं कि दशवंत पेंटर जो थे वो आपके मैडनेस सुसाइड कर दिया था उन्होंने, पागल हो चुके थे वो मैडनेस के पढ़ पढ़ इतने पागल भी मत हो जाइयो, अपने पढ़ाई करो, बड़ी वाली पढ़ाई करो, वही डायरेक्शनल अप्रोच होनी चाहिए, ठीक है। डायरेक्शनल अप्रोच है आपके अंदर तो आप एक राइट डिसीजन ले पाएंगे, क्योंकि डायरेक्शनल अप्रोच के अकॉर्डिंग क्या होता है कि एक डिसीजन लेना बहुत जरूरी होता है इंसान का, ठीक है।
कि किस डायरेक्शन में मुझे चलना है। तो इसका आपका बी हो गया। Okay, one of the labour ये वही असर्शन और अपन रीजंस बेस्ड है। The decline of Mauryan empire started, started after the Ashoka, बिल्कुल सही बात है। Ashoka followed the policy of Dhamma Vijaya and disbanded his army. ये स्टेटमेंट में कुछ डाउटफुल है क्योंकि डिसबैंडेड हिज आर्मी तो किया था कि फॉलोड कि क्या क्या किया था अशोका ने, धम्मा को भी फॉलो किया था, अहिंसा को भी फॉलो किया था, ठीक है। तो ये इसका आपका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, मुझे ये ठीक लग रही है स्टेटमेंट, बट इसका आंसर सी माना गया है अकॉर्डिंग टू your hpsc HCS की जो आपकी वो आई थी, क्या आई थी आंसर शीट, ठीक है, ठीक है। अब आपका क्या है, लकुलिशा पशुपत सेक्ट जो है आपका, इसमें throw light on the लकु, लकुलिशा पशुपत सेक्ट क्या था। तो लकुलिशा पशुपत, पशुपति से आपको समझ में आ रहा है किसकी बात चल रही है, शिवा की बात चल रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो लकु, लकुलिशा पशुपत सेक्ट है ये आपका लास्ट सेक्ट था, किससे रिलेटेड, शिवा से रिलेटेड, शिव भगवान से रिलेटेड, ठीक है। अब इसमें बोला क्या गया कि थ्रो लाइट्स इसमें करो, क्वाइन, क्वाइन ऑफ हुविष्का, ठीक है, मथुरा इंस्क्रिप्शन ऑफ चंद्रगुप्त टू, ये भी ठीक है, मालती माधव ऑफ भावभूति, ये आपका गलत हो गया है, और अष्टा, अष्टाध्यायी ऑफ पानिनी, ये भी आपका गलत है। तो नेक्स्ट क्या आपका कदम्बनी ऑफ वानभट्टा, तो ये सही है आपका। तो आपका कौन कौन से सही हो गए, वन टू एंड आपका फाइव, किस किस में आपका सी में है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। चलो, विरूपाक्षा पंपा देवी ऑफ विजयनगरा, तो इसमें इसकी स्टोरी क्या है, विरूपाक्षा पंपा देवी। तो सबसे बड़ी चीज है विरूपाक्षा से आपको क्या रिलेट कर रहा है कि आप किससे रिलेट कर रहे हो, विष्णु भगवान नहीं, इसमें शिवा की बात हो रही है, और पंपा देवी जो है वो है आपकी पार्वती माता, ठीक है। तो स्टोरी क्या है कि आपको पता ही है शिव भगवान कहाँ जाते हैं, आपको ही पता है कहाँ मिलते हैं, आपने देखा होगा केदारनाथ और आपके कहाँ है आगे कैलाश पर, ठीक है, अमरनाथ, मतलब तो साउथ में जब वीर, जब शिव भगवान थे तो वो एक पर्वत पर अपनी तपस्या कर रहे थे, मेडिटेशन कर रहे थे। तो पंपा देवी जो कि है अपनी पार्वती माता, उनको पाने के लिए, मतलब उनको अपनी तरफ पाने के लिए, उनके लिए डेडिकेटेड थी, तो उन्होंने भी मेडिटेशन स्टार्ट कर दी। तो जैसी ही मेडिटेशन उनकी पूरी हुई, या मतलब जब भगवान शिव को ये लगा कि she is praying for me, तो वो उनके लिए रेडी हो गए दैट वी विल मैरी। तो इनके यूनियन के लिए, ठीक है, ये टेम्पल बनाया गया उस टाइम पे, विरूपाक्षा टेम्पल, ठीक है। तो ये स्टोरी लाइन है। तो अब क्या रहेगा, Matridevi Pampa Devi had done penance to marry Virupaksha, बिल्कुल ठीक है, तो उन्होंने मैरी करी, ठीक है। The Vijayanagar ruler claimed to rule on behalf of Pampa Devi, तो ये गलत हो गई, ठीक है, ये स्टेटमेंट गलत होगी क्योंकि स्टोरी किससे रिलेटेड हो रही है, विरूपाक्षा मीन्स आपके शिव भगवान शिवा, एंड पंपा देवी मीन्स आपकी पार्वती माता।
ठीक है। Next, the patron deity of Vijayanagar kingdom was Virupaksha, बिल्कुल सही। Normally the name of Shiru Shri Virupaksha was mentioned in the Kannada script in the royal order, ठीक है। Virupaksha was a form of Vishnu, कितनी बड़ी चीज हो गई, विष्णु भगवान नहीं आपके शिवा से रिलेटेड थी, ठीक है, शिवा से रिलेटेड थी। तो शिवा आप देखेंगे, अब फिफ्थ स्टेटमेंट आपकी गलत हो रही है, फिफ्थ स्टेटमेंट आपकी एक ही में ही है, तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, 1 3 एंड 4, 1 3 एंड आपका 4, ठीक है। Next, Ganesh Shankar Vidyarthi had written in, in Pratap that if Mahabharat, जो महा-, Maharana Pratap had been in any other country except slave India, you would have been worshipped all over the country. If you were in America like Washington, if you were in England like Wellington और आपका Nelson, if you were in France you would be worshipped like Joan of Arc, और if you were in Italy you would be worshipped like Mazzini. तो कितनी इंपॉर्टेंट बात लिखी आपने महाभारत के उस किसके ऊपर, महाराणा प्रताप के ऊपर। अब क्वेश्चन में ट्विस्ट क्या है ये देखिए, ट्विस्ट ये होगा आपको हो जाएगा महाराणा प्रताप किससे रिलेटेड कर रहे हैं आपके, राजस्थान से, ठीक है। क्वेश्चन क्या वो देखो कि इसने क्या बोला, अ, Ganesh Shankar Vidyarthi use to bring out magazine named Pratap, किससे रिलेटेड हो गया आपका, प्रताप से, फ्रॉम राजस्थान इन 1915। अब आपको लगेगा हाँ सही है यार, स्टेटमेंट तो सही लग रही है, बट नहीं, इसमें ट्विस्ट है, राजस्थान नहीं, यहाँ पे आएगा आपका कानपुर, कानपुर से लिखी थी इन्होंने, ठीक है। तो ये आपकी स्टेटमेंट सेकंड वाली गलत हो गई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी। चलो, in spite of opposition from Jinnah in 1937-1939 the Congress did not stop singing Vande Mataram in legislative council. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि हम क्या चाह रहे थे, एक तरह से सिंपल सी बात, हम क्या चाह रहे थे अपने इंडिया में कि हम यूनियन रहे, हम मिलके काम करें, ठीक है, हिंदू मुस्लिम भाई रहे, बट जिन्ना जो बोले बोले जाए, ठीक है, हमें किस पे काम करना है, हमें अपने वंदे भारत पे काम करना है। तो उन्होंने गाया आराम से, डिड नॉट स्टॉप सिंगिंग, ठीक है। Sir Syed Ahmad Khan said the first that the first he fought for Congress, Congress, बिल्कुल गलत बात है ये, क्योंकि सर सैयद अहमद खान स्टार्टिंग से ही कांग्रेस के खिलाफ थे, ठीक है, and he will fight against the unity of India, तो ये आपकी स्टेटमेंट यहीं पे गलत हो गई, तो इसका क्या हो जाएगा, सी, क्योंकि आपका सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गई है। Ninety first, Kanishka built a stupa and vihara at Peshawar, बिल्कुल सही है। In the excavation of the stupa and vihara पेश, पेशा, यो, vihara of Peshawar, idol of Buddha Kanishka found and not of Indra and Brahma. तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई है कि इसमें इंद्रा और ब्रह्मा की आपकी भी वो पाई गई थी, तो इसका क्या रहेगा, सी, क्योंकि आपका क्या स्टेटमेंट 1 इज ट्रू हो गया, सेकंड आपका फॉल्स हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, चलो भाई, चलो 92, Kanchi was famous city of South India, centre of education and capital of Pallavas, बिल्कुल सही है। कांची फेमस स्कॉलर्स हैं आपके मयूर वर्मा, ठीक है, वत्स्याना, दिग्नाग आपका और हिंशांग, वर्दा वरदेयर, बिल्कुल सही बात है। तो आपकी बहुत स्टेटमेंट आपकी कांची से रिलेटेड है और दोनों स्टेटमेंट आपकी सही है। Next, Aurangzeb had constructed the Quwwat al Islam mosque by demolishing the Chintamani temple. तो सबसे बड़ी चीज़ यह कि औरंगजेब ने लगभग स-, इतने सारे टेम्पल्स को मॉस्क्यू में कन्वर्ट किया था। तो हम इसको अगर इस क्वेश्चन को अगर रिलेट नहीं कर पा रहे तो अपने कॉमन सेंस से भी हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं कि औरंगजेब ने मतलब किया था क्या, टेम्पल्स को डिमोलिश किया था क्या बनाने के लिए, मॉस्क्यू बनाने के लिए, ठीक है। और आपका क्या है, Qutubuddin Aibak got the Quwwat al Islam mosque built in Delhi, तो ये आप, ये स्टेटमेंट भी आपकी ठीक है, तो दोनों स्टेटमेंट आपकी ट्रू होगी। द टेम्पल ऑफ विरूपाक्षा, आपने अभी देखा था विरूपाक्षा का टेम्पल कहाँ है आपका, साउथ में। And Pampa Devi were build by the choosing a beautiful place like Viru Vijayanagara. तो विजयनगरा जब आपका जब ये प्ले, जब आपका ये कैपिटल बनी थी उससे पहले ही आपका विरूपाक्षा टेम्पल एग्जिस्ट करता था, लगभग सेवन सेंचुरी से पहले भी, ठीक है। तो आपका क्या रहेगा विजय, ये आपकी स्टेटमेंट गलत होगी। तो ऐसे ब्यूटीफुल मतलब ब्यूटीफुल प्लेस लाइक ये चूज नहीं किया था, उससे पहले ही वो स्टोरी बिल्डअप हो चुकी थी, उससे पहले ही एक तरह से शादी हो चुकी थी उन वहां पे और वो मंदिर बन चुका था पहले से ही, ठीक है। The Vijayanagar ruled adopted the earlier tradition, innovated them and developed them further. तो ये बात सही है, तो ये स्टेटमेंट सही हो जाती है आपकी, ये स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो डी ऑप्शन हो गया। Composition of Basant Vilas in Sanskrit, ठीक है। Translation of Bhagavad Gita in Bangla, तो इस स्टेटमेंट का फॉर एग्जांपल अगर मुझे पता होता कि मुझे पता है बांग्ला कौन करेगा, इसका मैंने कैसे याद कर रखा है कि बांग-, बांग्ला मतलब आपका वेस्ट बंगाल, वे-, वेस्ट बंगाल में कौन लोग रहते हैं, वासु, विवेक बासु, ठीक है, इस टाइप के लोग रहते हैं, तो वासु, ठीक है। तो आपका मालधव बासु रहेगा, तो सी का बी का क्या रहेगा आपका थर्ड, तो बी का थर्ड किस में आपका ए में है, सो हाँ बी का थर्ड ठीक है ए में ही है, तो इसका ए हो गया डायरेक्ट। अब बाकी अगर आपको नहीं भी पता होगा, चलो नेक्स्ट, कंपोजिशन ऑफ तप्ती समरबनु सबरनम्बू, ठीक है, उपाख्या नमु की किसने करी थी अपना कंपोजिशन, आपका इतने बड़े वर्ड्स हैं, इतनी इन चीज़ों की किसने करी की तप्त और उपाख्या की नमु की किसकी किसने करी थी, गंगाधर, गंगाधर ही शक्तिमान है, ठीक है। चलो creation of Muhurtamala a treatise on of Muhurta, तो डी का क्या रहेगा आपका, सीधा सीधा क्या आ रहा है रघुन, आपका रघुनाथ, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, सीधा ए हो गया। नेक्स्ट, Description of Indian trade and society, तो डिस्क्रिप्शन किसने की होगी बताइए। एंड विजिटेड इंडिया 6 टाइम, अच्छा, came to India and never went back to Europe, तो इसका मुझे पता है, इसका रहेगा आपका कौन, मनुकी। तो सी का फर्स्ट किसमें है आपका, डी ऑप्शन में है, तो इसका डी है, हाँ इसका डी है, ठीक है। एक ही ऑप्शन सोच के देखो, आपने लिस्ट ऑफ फॉरेन ट्रेवलर्स करने हैं तो लूसेंट में भी बड़े मैं अच्छे से मेंशन है, और आपकी एनसीईआरटी की बुक में भी बड़े अच्छे से मेंशन है, और आपको एंशिएंट में करने भी होते हैं। तो ऐसे टॉपिक्स के, के लिए, के लिए क्या कीजिए, फॉर एग्जांपल मुझे इतने सारे लोगों का नहीं पता, बट आपको देखो HCS इतना डीप में भी नहीं पूछ रहा है, नो डाउट आपको लग रहा है कि यार इतनी डिटेल भी पूछेगा क्या HCS, अब नहीं, आपसे पूछना क्या चाह रहा है कि अगर आपको इनमें से किसी एक का भी अगर याद है अच्छे से, या दो का भी अगर याद है, तो उससे भी आपका आंसर हो रहा है कि came to India never went back to Europe, तो वो कौन थे आपके, मनुकी थे। तो इसका मैंने सोच के देखा कि सी का वन किधर है, एक ही ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में, तो इसका आंसर डी आ रहा है आपका, ठीक है। अब याद कर लो, चलो इस इनको याद कर लो अब कैसे कि आपका description of Indian trade and society किसने डिस्क्राइब डिस्क्रिप्शन किया था आपका, क्या रहेगा, बारबोसा ने, ठीक है। विजिटेड इंडिया 6 टाइम, 6 बार इंडिया आए हैं वो, तो कौन आए हैं 6 बार इंडिया, टेवर्नियर। तो टेवर्नियर से कैसे याद हो जाएगा, ट्रेवलर, टेवर्नियर, टेरा ट्रेवलर, आपका ट्रेवलर रहेंगे, ठीक है। 6 बार इंडिया घूमे हैं, उस टाइम पे तो वीजा भी नहीं लगता था इतना कि आओ जाओ आओ जाओ, ठीक है, पासपोर्ट भी नहीं बनता था। साइंटिस्ट ऑफ मुगल एम्परर क्या है, दनिशमंद खान, तो कौन थे उस टाइम पे इनके, बर्नियर, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया। In 1966 Dadabhai Naoroji organised the East India Association in London to discuss Indian questions to influence the British public opinion. Branches of association were organised in major Indian cities. तो ये आपकी स्टेटमेंट सही है। जब आप अपने, अ, स्पेक्ट्रम पढ़ रहे होगे या अपनी बुक पढ़ रहे होगे, जो भी आप रिलेटेबल बुक है, ऑब्वियसली आप सभी स्पेक्ट्रम ही पढ़ते हैं, तो स्पेक्ट्रम में आपने देखा होगा जब आईएनसी अपनी बन जाती है उससे पहले एक तरह से कौन-कौन सी एसोसिएशन थी, तो उससे रिलेटेड है ये क्वेश्चन। तो दादा भाई नौरोजी की कौन सी एसोसिएशन थी, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन थी, जो ब्रिटिश ओपिनियन मतलब पब्लिक ओपिनियन के इन्फ्लुएंस में थी। सेकंड क्या है, he showed that the poverty and economic backwardness of India were not inherited in local conditions but were caused by the colonial rule which was draining India. Drain theory of India किसने बताई थी, दादा भाई नौरोजी ने। तो ये दोनों स्टेटमेंट आपकी सही है, A. Next, in a message to Indian Labour Journal in November 1933, Jawaharlal Nehru emphasized that both social and the national struggle were basis, basic and that in neither should be compromised be made. ठीक है, he urged the working class to play its role in anti-imperialistic struggle. तो ये स्टेटमेंट बहुत आपकी सही है कि दोनों में सही एक्सप्लेनेशन की गई है इसमें about your Jawaharlal Nehru and इनकी सब्सिडरी अलायंस के बारे में पूछा गया है कि लॉर्ड वेल्सली इन 1798, ये खुद ही बता रहे हैं सब्सिडरी अलायंस आपकी कब आई थी। अब देखो HCS भी आपसे क्या, अब क्वेश्चन पहले क्या आते थे, सब्सिडरी अलायंस किसने लॉन्च की, सब्सिडरी अलायंस आई कब। अब डायरेक्ट क्वेश्चन में ही बोल दिया कि सब्सिडरी अलायंस आपकी devised by the Lord Wellesley in 1798। All those were entered into such alliance with the British had to accept certain term and condition. The British would be responsible for protecting their ally from external internal threats to their power. बिल्कुल सही बात है। Next, in the territory of ally a British armed contingent would be stationed and ally would provide resource for their maintenance. बिल्कुल सही बात है कि ब्रिटिश आपके पास रहेगा और आपकी सेवा भी लेगा। The ally would enter into agreement with other ruler or engage in warfare only with the permission of the British. जो वहां पे ब्रिटिश बैठा है एक तरह से उससे सब कुछ सलाह उसी से लेनी पड़ेगी कि वही वाली बात है, मैं कमरे तो बाहर चला जाऊं, वही वाली बात होगी, ठीक है। Ally may walk away with the alliance any time, बहुत बड़ी स्टेटमेंट, एनी टाइम आपका कैसी स्टेटमेंट होगी, एक्सेप्शनल स्टेटमेंट होगी। और वैसे भी ये थी नहीं, जब आपको सब्सिडरी अलायंस के बारे में पता होगा तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो गई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सीधा सीधा सी। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन हमारा 2023 HCS का। तो इन सीरीज को मैंने एक तरह से 5 लेक्चर्स में डिवाइड किया है 2020 के। इसका हम पूरा सीरीज भी ले आएंगे, तो एक आप वन गो में टू एक्स में भी रिवीजन भी कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट ईयर पेपर रिवाइज करना बहुत जरूरी होता है। ये तो आपके आगे ही क्वेश्चन आ गया है कि आपने खुद ही केसेस भी चल रहे हैं उसमें, ठीक है, कि लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर से इतने क्वेश्चन आए हुए हैं, तो लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर किया करो, इससे यार आपकी नॉलेज तो बिल्डअप हो ही रही है, ठीक है। चलो, setting up Supreme Court in Calcutta कब हुआ था, 1774 में। यहां से कर लो, चलो 1774 कब है, सेकंड ए का सेकंड देखो कहां पर है, लो दो में है, दो एलिमिनेट हो गए। कौन बनेगा करोड़पति में आप जीत चुके हैं, सी एंड डी रह गया है आपका, ठीक है। चलो कॉर्नवालिस कोड इन एक्ट, चलो अगर बाई चांस अगर मुझे नहीं पता, railway line between the Bombay and Thane, very important, कब हुआ था सबको पता है, क्या रहेगा इसका, डी आंसर हो जाएगा। अब कब हुआ था, 1853 में, सॉरी 1850 नहीं 18, सॉरी सॉरी सी का, हाँ सी का 4 रहेगा, सी का 4, सी का 4 आपका यहाँ है, सॉरी मैंने डी का 4 सोच लिया था, ये गलत है, ठीक है। तो सी का 4 बोला था, मैं सोचा कि डी है ये, ठीक है, डन। आपका मद्रास, जो मद्रास हार्बर है वो कब था आपका, 1881 में।
ठीक है, अब कॉर्नवालिस कोड इनेक्टेड कब हुआ था आपका? कब हुआ था? 1793। अब जो आपकी नई लक्ष्मीकांत है उसमें ये दिया भी हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या होगा, दोबारा कर लेते हैं चलो। Setting up supreme court Calcutta कब हुई थी? 1774 में, बिल्कुल सही बात है ये। जब आप, अ, पोलो-, जब पॉलिटिक लक्ष्मीकांत करते हो उसमें आप मेंशन भी हुआ है, तो रेगुलेटिंग एक्ट जो था आपका उसके अकॉर्डिंग जो सेटिंग अप सुप्रीम कोर्ट कब हुआ था कलकत्ता में? 1774 में। कॉर्नवालिस कोड कब हुआ था आपका? 1793 में हुआ था। बट अगर फॉर एग्जांपल अगर मुझे नहीं पता है तो आपकी एक स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट तो आपकी डिलीट हो चुकी है, क्योंकि मैंने ए का क्या लगाया है, सेकंड, ए का सेकंड दो स्टेटमेंट्स में है, ठीक है, कोई किस में, सी एंड डी में। अब मैं कहूंगा कि railway line between the Bombay and Thane कब हुई थी आपकी? 1853 में हुई थी। 1853 मतलब सी का 4, सी का 4 किस ऑप्शन में है? खाली आपके इस ऑप्शन में, मतलब आपका सी जीत चुके हैं आप, ठीक है, सी हो गया आपका, तो 100 का आपका हो गया है। अब सी, अब आगे कैसे करेंगे क्वेश्चंस मैं बताता हूं आपको। आगे हम धीरे धीरे मतलब एक एक सब्जेक्ट से चलेंगे, ठीक है, जल्दी जल्दी करेंगे, इससे आपकी क्विक रीजन रिवीजन होती रहेगी। फॉर एग्जांपल जैसे आपके पॉलिटी का हो गया, ज्योग्राफी के क्वेश्चंस हो गए, इवन आपके करंट के भी क्वेश्चंस करा दूंगा मैं। पहले एक बार करंट का थोड़ा आप पार्ट कर लीजिए, फिर करंट बेसिस क्वेश्चंस भी कराए जाएंगे, ठीक है। डेली बेसिस भी हम ये क्वेश्चंस करेंगे, इनका रिवीजन कीजिए। आपके हम एक तरह से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को एक निचोड़ लेके आएंगे, इनमें से आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी रहेंगे ना वो लेके आएंगे हम, ठीक है। चलिए आज का सेशन कंप्लीट हुआ, थैंक यू।